jai mata di। स्वागत है आपका Deepshikha's Lifestyle Vlog की एक नई वीडियो में। नवरात्रि के पावन पर्व में माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा और अर्चना की जाती है और उनसे सुख समृद्धि की कामना करते हैं। इन नौ दिनों में भक्त पूरे भक्ति भाव से माता का व्रत और उपवास करते हैं। ऐसे समय में जो लोग पूरे नौ दिन के व्रत रखते हैं या जो लोग अखंड जोत जलाते हैं या जो कलश की स्थापना करते हैं, उन लोगों के लिए नौ दिनों के लिए कुछ खास नियम बनाए गए हैं। मान्यता के अनुसार कहा जाता है कि नवरात्रि के इन पवित्र नौ दिनों में भूल कर भी आपको ये आठ गलतियाँ नहीं करनी होती हैं, जाने और अनजाने भी नहीं करनी होती हैं। तो आप पहले से ही जान लीजिए कि क्या वो आठ गलतियाँ हैं जो आपको नहीं करनी है। अगर आप ये गलतियाँ करते हैं तो आपका जो व्रत और उपवास का जो पुण्य है वो पूरा ख़त्म हो जाता है और माता जो है वो क्रोधित भी हो सकती हैं और उनकी नाराज़गी भी आपको झेलनी पड़ सकती है। तो क्या है वो नियम, बताने से पहले आपको बोलना चाहूँगी कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक ज़रूर करना, साथ ही में इस वीडियो को उनके साथ भी शेयर करना जो नौ दिन का व्रत रखने वाले हैं। जाने अनजाने अगर उनसे भी ये गलतियाँ होती हैं और उनको ये वीडियो पहले से देखने को मिल जाती है तो कहीं ना कहीं उसका पुण्य फल आपको भी प्राप्त होगा। तो चलिए बताते हैं कि क्या वो आठ गलतियां हैं जो आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है अगर आप नौ दिन का व्रत रखते हैं, अखंड जोत जलाते हैं, कलश स्थापना करते हैं। बहुत से लोग नौ दिनों का व्रत रखते हैं, कोई पहला रखता है, आठवां रखता है, पांचवा रखते हैं, सातवां रखते हैं, लेकिन जो भक्त नवरात्रि में पूरे नौ दिन के व्रत रखते हैं और साथ ही साथ घर में अखंड जोत को भी जलाते हैं। अखंड जोत जलाना यानी कि घर में सुख समृद्धि का वास करना। तो इसमें क्या है कि जब आप कलश स्थापना कर रहे हैं, जौ या गेहूं के जवारे आप बोए हैं आपने, तो आपको क्या करना है कि पूरे नौ दिनों के लिए जब तक भी माता आपके घर में विराजमान है, आपको अपने घर को खाली नहीं छोड़ना होता है, घर से बाहर नहीं जाना होता है, ताला नहीं लगाना होता है घर में। यानी कि जहाँ पर भी आपने माता की चौकी सजाई है, उनको आसन दिया हुआ है, घर का कोई ना कोई सदस्य वहाँ पर अवश्य होना चाहिए। माता की चौकी को अकेला और खाली नहीं छोड़ते हैं। तो ये एक पहला नियम है जो आपको बना के रखना है। अगर आपने अखंड जोत जलाई है, घर में आपने कलश स्थापना की है, तो आपको अपनी चौकी को भूल कर भी खाली नहीं छोड़ना है और घर में ताला नहीं लगाना है। वहीं दूसरी गलती ये है कि आपको जो नहीं करनी है, प्याज लहसुन से आपको परहेज रखना है। प्याज लहसुन वैसे तो एक सब्जी ही है, पर प्याज लहसुन का जो उपयोग होता है वो नवरात्रि के 9 दिन नहीं किया जाता है, ये वर्जित माना जाता है क्योंकि ये तामसिक भोजन की श्रेणी में गिना जाता है। नवरात्रि के 9 दिन प्याज और लहसुन आपको ना खाना है, ना ही इसको अपने घर के जो है रसोई में पकाना है। हो सके तो रसोई से कुछ दिन के लिए जो है कहीं और रख दीजिए, क्योंकि रसोई में भी माँ अन्नपूर्णा का वास होता है। आप जब माँ का प्रसाद बनाएंगे, वहाँ पे 9 दिनों का अलग-अलग भोग बनाएंगे, प्रसाद बनाएंगे, तो वो आप अपने रसोई घर में ही बनाएंगे। और मंदिर के बाद जो दूसरी पवित्र चीज़ है वो हमारे घर की सबसे जो है रसोई होती है। तो आपको प्याज और लहसुन से परहेज करना है। साथ ही साथ 9 दिनों के लिए रसोई घर से प्याज और लहसुन को निकाल कर बाहर रख देना है। तीसरी गलती ये है कि आपको नहीं करनी है नवरात्रि के 9 दिनों में जिसने भी व्रत रखा हुआ है, या कहा जाता है कि घर में भी नवरात्रि के 9 दिन जिसने व्रत नहीं भी रखा हुआ है उनको भी बाल या दाढ़ी नहीं बनवानी होती है, ना ही बाल कटवाने होते हैं, ना ही दाढ़ी मूछ बनवानी होती है। और महिलाओं को ना वैक्स कराना चाहिए, ना ही थ्रेडिंग करानी चाहिए। और बहुत से लोगों को क्या होता है कि मुंडन का सोचते हैं कि नवरात्रि के 9 दिन बहुत ही पवित्र हैं तो चलो बच्चों का मुंडन करा लेते हैं, लेकिन ये बहुत ही अशुभ माना जाता है। ऐसा करने से माता आपसे नाराज़ हो सकती हैं। तो आपको बाल, दाढ़ी, मूछ और बच्चे का मुंडन, इस तरह की चीज़ें भी नवरात्रि के 9 दिनों में नहीं करनी है। चौथी गलती ये नहीं करनी है कि आपको अपने घर में जो है मांस मदिरा का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना है इन 9 दिनों के दौरान। आपके घर में मांस मछली बिल्कुल भी नहीं पकनी चाहिए, ना ही किसी को खाना है। साथ ही साथ कि आपके घर में अगर कोई भी शराब की बोतलें रखी हैं, आप उसका सेवन करते हैं, वो रखी हुई हैं, तो आप उनको घर से निकाल के बाहर कर दीजिए, क्योंकि मान्यताओं के अनुसार ऐसा करना बहुत ही अशुभ माना जाता है इन 9 दिनों के लिए। पांचवी गलती ये है कि चमड़े का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तो ये नियम है पांचवा, आप बना लीजिए कि व्रत रखने वाले जो भी लोग हैं उनको चमड़े की जो चीज़ है ना, उस चीज़ों का बिल्कुल भी उपयोग नहीं करना है। चाहे वो बेल्ट है, चप्पल है, जूता है, बैग है, जैसी चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जैसा कि आपने देखा होगा कि जब आप मंदिर में दर्शन करने के लिए जाते हैं तो पहले ही आपको बोल दिया जाता है कि ये चीज़ें निषेध हैं, आप पहले ही बाहर निकाल दीजिए, मंदिर में आप इन चीज़ों को लेकर नहीं जा सकते हैं। और छठा नियम आपका ये होगा कि काले कपड़ों को नहीं पहनना चाहिए, क्योंकि काले कपड़े जो होते हैं ना वो मन को अशांत रखते हैं और अपने जो है शास्त्रों के अनुसार पूजा पाठ में ये अशुभ माने जाते हैं, क्योंकि ये जो नेगेटिव एनर्जी है ना इनको बहुत ही जल्दी जो है कैच करते हैं। साथ ही साथ कि आपको जो है 9 दिनों के लिए सिलाई कढ़ाई भी नहीं करनी है, ये भी वर्जित होती है। और घर में साफ़ सफाई का प्लीज़ विशेष ध्यान रखिएगा 9 दिनों के लिए, जो कि बहुत ही आपके घर के लिए शुभ होगा।
सातवां आपका नियम ये है, सातवीं गलती ये नहीं करनी है, नाखून नहीं काटना है। देखिए, नाखून काटना है अगर आपको तो आप नौ दिन जब नवरात्रि शुरू होंगे तो उससे पहले ही काट लीजिए। नौ दिन जब आप व्रत रखते हैं तो मनाही होती है कि आपको नौ दिन में जो है नाखून हाथ के या पैर के बिल्कुल भी नहीं काटने हैं। आठवीं गलती ये नहीं करनी है कि जिन लोगों ने व्रत रखा हुआ है उनको देखिए अनाज का सेवन नहीं करना है और जो नमक होता है उसका भी सेवन नहीं करना होता है। इससे कि क्या है कि हमारा जो व्रत उपवास है वो खंडित हो जाता है। नमक में आप सेंधा नमक ले सकते हैं, जो लाहौरी नमक बोला जाता है, ये व्रत का ही नमक होता है। और अनाज की जगह आप जो कुट्टू का आटा होता है, सिंघाड़े का आटा होता है, साबूदाना है या मखाने हैं, ड्राई फ्रूट्स हैं, ये सब खा सकते हैं, फल खा सकते हैं, लेकिन अनाज और नमक का सेवन आपको नहीं करना है। तो ये थी वो आठ नियम और आठ गलतियाँ जो आपको भूल कर भी नहीं करनी है नवरात्रि के पूरे नौ दिन। और हो सके तो जो लोग नौ दिन का व्रत उपवास रखते हैं उनको भी ये वीडियो शेयर करें। बहुत ही पावन और पवित्र होते हैं नवरात्रि के ये नौ दिन, तो भूल कर भी ये गलती ना करें और अपने व्रत उपवास को पूरा सफल बनाएं। jai mata di। नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं।